श्रेतर में मेरे 45 नए कोरोना संक्रमित मरीज रायगार के धरम जैगार में कोरोना का कहर कम होने का नाम नहीं ले रहा है हालागी 25 सप्राइल को धरम जैगार में दूसरे दिन की अप्रेक्षा काफी कम मरीज मिले है जबकि 25 अप्रेल रवीवार को कुल देर सो लोगों ने कोरोना जांच कर आई है जिसमें 45 मरीजों की ही पहचान हुई है रवीवार के चलते कम लोगों ने कोरोना जांच हुई है कुल देर सो लोगों की ही जांच हो पाई और इतने कम टेस्टिंग में 45 का अंकड़ा भी बहुत कम है आपको बतादें कि धरम जैगर में कोरोना जांस से जो अंकड़ा सामने आ रहा है उसके इसाब से हर तीसरा व्यक्ति कोरोना संक्रवित है शेत्र में कोरोना समर्मी का सिलसिला भी लगतार चल रहा है कोरोना से 25 अप्रैल को भी दो लोगों की मौत हो गई है कोरोना तो ग्रामीड शेत्रों को पूरी तरह से जगार लिया है शोयर में भी रोज कोरोना मरीज मिर रहे हैं पुलिस और इस्थानिया प्रिशासन कोरोना का चैन तूट सके इसके लिए काफी प्रियास कर रही है लोगों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के लिए प्रेरीद कर रही है इस्थानिया प्रिशासन की लाग कोशिश के बाद भी कुछ लोग कोरोना गाइडलाइन का पालन नहीं कर रही है जिसका नतीजा है कि श्वेतर में कोरोना बेकाबू होता जा रहा है इसलिए कोरोना गाइडलाइन का पालन करें घर पे रहें, सुरक्षित रहें